साहस सरोकार बदन में राजपाल के अभिभाशर पर चर्चा होगी इस दौरान भी हंगामा होने की पूरी संभावना है मंगलवार को मुख्यमंतरी योगी आधितनात सदन में मौजूद रहेंगे साती राजपाल ने अपने अभिभाशर में जो सरकार की उपलब्धिया बताई है स्रीयम भी उन्हें विस्तार से बता सकते हैं आपको बता दे कि बीते दिनों सत्र के पहले दिन समाजवादी पार्टी के विधाय को ने राजपाल के अभिभाशर के दोरान कानून विवस्ता रोजगार जैसे सवालों को लेकर जम कर हंगामा किया था इसके बाद बजट सत्र को इस्थागित कर दिया गया था पहले दिन की कारेवाई राजपाल के अभिभाशर से शुरू हुई थी इसके बाद पूर्व सदस्यों के हुए देहांत पश्रधाजली दी गई इसके बाद सपा विधायकों के हंगामा करने के कारण विधासभा की कारेवाई मंगलवार 11 बजे तक के लिए स्थागित कर दी गई थी आज सदन की कारेवाई का दूसरा दिन है और काफी हंगामेदार रहने की संभावना जताई जा रही है दूसरे दिन की भी यूपई विधान सभा के बजट सत्र का आज दूसरा दिन है जहाँ पहला दिन राजजपाल के अभिभाशट से शुरू हुआ आज धन्यवाद प्रस्तावर रखा जा सकता है ग्यान वापी मस्जद विवाद के लिए आज का दिन बेहद एहम है वारार्सी की जिला अदालत अपना फैसला सुनाने वाली है जिसमें ये तैह होगा कि केस की सुनवाई किस दिशा में आगे बढ़ाई जाए अर सबसे पहले कौन सी याठीका पर सुनवाई की जाए सुनवार को हुई सुनवाई में हिंदु पक्ष और मुस्लिम पक्ष ने अपनी अपनी दली ले दी हिंदु पक्ष ने मांग की है कि पहले कमीशन की रिपोर्ट के अधार पर सुनवाई आगे बढ़ाई जाए साथ ही ग्यानवापी में मिले शुवलिंग की फोटो और वीडियोग्राफी देखे जाए जबकि जहनकारी के मताबक मुस्लिम पक्ष का कहना है कि मामले के सुनवाई आदेश साथ के नियम ग्यारा के तहत होनी चाहिए साथी सुप्रीम कोट के आदेश के मताबक उनकी याचिका को प्राथमिक्ता दी जाए उन्होंने ये भी कहा कि ये के सुनने लायक ही नहीं है फरुकबाद के बाग लकूला में मसेनी चोराहे की और बनी अस्पताल और होचलों के अवैद हिस्से पर बुल्डोजर चला है जहां बाउंडरी वॉल और बाहर बनी शौचाले को गिरा दिया गया साथी दो-दो मंजिला इमारतों का अवैद हिस्से को भवन स्वामी खुद ही गिराने में जुड़ गए बता दे कि सोमवार सुभा आठ बजे सिटी मजिस्ट्रेट पुलिस और पीएसी के साथ बाग लकूला पहुची थी उन्होंने अपनी देखरेक में नक्षे के अनुसार नाप करवा कर अस्पतालों मकानों दुकानों होटलों गेस्ट हाउस की दिवारे बाउंडरी वॉल गिरवानी शुरू की लेकिन आंधिवारिश के कारण समय से पहले ही अभियान बंद हो गया था अबयान कहां से गहां तक था है अज लकूला रोपर मसे नी चो रहा है थे लिए अश्पताल थे वहां है कुल तक समय दिया लिया एक जो बहुमारत थे तीन मनजिला तक इमारत थे क्या नक्से पर मांगेगे गए? उनके नक्से अभी नहीं चाज कराएं, लेकिन जो सड़क के इसे में भी आई हैं सरकारी नजूर पर जो उनका इस्ट्रक्चर है उसको हम दुस्त कराएं अमा क्या ना मैं आपका? कहां करहने वाली हैं? रामपूर में पैसो के लेन देन को लेकर दो पक्षो में विवाद हो गया, जिसके बाद मामला थाने पहुच गया पुलिस ने दोनों पक्षों को समझाने की कोशिश की इस दोरान पुलिस से भी धक्का मुक्की की गई पुलिस ने उन्हीं समझाने का प्रियास किया तो वो लोग पुलिस से भी अभधर व्यवार करने लगे वही मामले में पुलिस से 6 यूकों के खिलाफ में मामला दर्ज कलिया है बता दे कि रामपुर के थाना कैमरी का ये पूरा मामला बताया ज़ा रहा है सर थाना कैमरी पुलिस दुआरा 6 अभ्युक्तों को गिरपतार किया है क्या है पूरा मामला सरदार बल्जीस सिंग्ग के हर्दवाई लाल पर कुछ उधार के पैसे थे बल्जीस सिमरिया गाओं के पास से बुझर रहा था उसने देखा कि हर्दवाई लाल सिमरिया गाओं की खेश से मिट्टी खुद रहा है। उसने का कि तुम में मेरे पैसे नहीं लोटाया है, मिटीख कोद रहे हैं, मैं HDM साफ से सिग्राइट करता हूँ, उसने HDM मिलक को फोन बिना कर रात में 11 वजे बता दिया कि यह अधिक कोद रहे हैं, HDM मिलक ने थाना दियक्स कैमरी को बताया, कैमरी पुलिस गई और वहाँ पर जो सरदार बलजी सिंग और हर्दवार उला, दोनों पक्षों वहाँ पर जगड़ा करें थे, आप उसमें कासुन गुरी तो दोनों पक्षों को थानी पर लिया, लखनो के थाना नगराम में मदारपूर तमोरिया के लापता अखलेश कुमार का शव जंगल में अपनी ही शर्ड से बनाए गए फंदे से लटकता मिला है, जिसकी पहचान के बाद पुलिस ने इसमामले की जहनकारी परीजनों को दी, जिसके बाद मौके पर पहुँचे प जिसकाने के बावजूद पुलिस ने लापता युवक को ढूनने के लिए कोई एक्शन नहीं लिया। दर्द करने के बाद पुलिस ने का पुरा प्रयास कर रही थी, लेकिन आज सुवेलिक टाइम में सोचना मुली कि एक बेक्शन गिलास तमरिय जंगल में लटकी हुई है, जिसके अधार पर पुलिस मौके पहुँची और सलोग पहुँचे वहाँ पर, तो सिरनाक थोई कि लास अखलेस के जो कमशना था, उस्से ही लास तो रहा प्रति मौक को कैसे सूचना मिली आज हम लोग हमारा पती हम लोग जैते एकि बाबा के लगे इनने ठोज करने के लिए, तो वहाँ एक ज़ने पोन किया है, यहां यहां सोरी चरा रहे थे जंगल में नी उसकी सोरी जहां पर हमारा देवा लड़का था वहां पर सोरी गई थी तो उसने अपनी सोरी देखने गए थे तो वो देखा है बताया है कि जंगल में एक इंसान लड़का हुआ है हमीर पुर्चनबत की राट को तुआली पिलिस ने वाहन चेकिंग के दोरान एक चार पहियां वाहन में सवाच जे बखरी चोरों को गिराफ्तार के लिया है जिसके कबजे से चोरी की गई एक तालिस भेड और दस बखरी अबरामत की गई है इसके लावा गिरफ्तार किये गए चोरों के कब्जे से पुलिस ने असलहा और कार्तू समेत नगदी भी बरामत की है वहीं से मामले पाइज सीओ राठ अभे नारायन राय ने बताया कि ये एक अंतराजी गिरो हैं जिसके खिलाफ कई जनपदों में मामले दर्ज हैं किस संद्र में की जनपद हमीरपुर लगातार बकरी चोरी के मामले में बीडित रहा है और इसके लिए हमारी थाना पुलिस लगातार शक्री रही है कि जिससे की ठाने छेदर को सुरक्षित रखते हुए इस तरह के जो भी संदिक बेखती है उनको ततपरता से गिरखतार किया जाए इसकी सूचना आज प्राप्त हुई कि धमना में एक जगह पर ये एककत्रे तो हुए है जो वहीं पर बेचने के फिराक में है इस सूचना पर तुरंत ठाना पुलिस के द्वारा सकरिता दिखाते हुए पहुच करती है वहां उनकी पूछताच के दौरान पता चला कि उनके पास से 10 बकरियां एक 40 भेडे और तलासी में दो तमंचे कार्दूस इसके अतरिक एक सफेद बुलेरो गाड़ी और 18,200 रुपे जो उनके पास अन्य बकरियों के बेचने के माल करा के बाश लिए भरती कराया है से करते जागेस्वपरशाद पुत्र दाउस इनकी पतनी और इनकी पुत्री गंभीरी रूपस से जागे स्वर और इनका 13 वर्सी पुत्र की डित हो गई है और बाकी कैला चलना है सोन्भदर में साड़े चार साल पहले हुए दलगजन हत्यकांड में अब पर सत्रन्य अधीश कोट नमबर तीन में सुनवाई करते हुए प्रेमी राम नरायन और दलगजन की पत्नी संगीता को उम्रक्याद के साथ 788,000 रुपए के अर्थ डंड की सजा सुनाई गई है और अर्थ डंड नहीं देने पर 6 महिने की अतरिक्त क्याद भोगतनी पड़ेगी यह पूरा मामला 2017 का है जब एक पत्नी ने अपनी प्रेमी के साथ मिलकर कुलहाडी से वार करते हुए अपने पत्थी को मौत के घाट उतार दिया था मंगलवार का दिन हनमान जी को समर्पित होता है यह तो हर मंगलवार खास महत्व रखता है लेकिन जेश्ट मास में पढ़ने वाले मंगलवार को काफी शुब माना जाता है जेश्ट मास का दूसरा बड़ा मंगल आज मनाया जा रहा है इसे बढ़वा मंगल के नाम से भी जाना जाता है इस दिन हनमान जी की खास पूजा अर्चना करने से भी सभी कश्ट दूर हो जाते हैं साती जगा जगा पर बड़े मंगल के दिन लोग भंडारे का भी आयोजन करते हैं और आज भी कई जगा मंदिरों में भीड सुभा से ही देखने को मिल रही है साती सात भंडारे के आयोजन भी किये जा रहे हैं बिजनौर में जमीन के लालच में अपने सगे भाई की हत्या करने वाले आरोपी भाई को पलिस ने उसके दो और सातियों के साथ गिरफतार कर जेल भेज़ दिया है पलिस ने गिरफतार हुए आरोपी प्रपास से हत्या में इस्तमाल कार और पचास हजार की नगदी बरामत की हैं आपको बता दे कि 20 माई को इस से घटना को अंजाम दिया गया था आने बाई का मडर जमीन के लोग में किया पिरा प्रकान है विजिन आवर के रसित पूर-गडि के स ववित और लवी दो सगे भाई हैं स्लभित सरावी टाइप का है इस ने अपनी सारी जमीन मोज मस्ति में bes दिया उडा दिया उसका छोटा सगा भाई लवी जिसके लिस्से 8 विदे जमीन थी आई वाहित है उसकी जमीन हडपने के लिए इसने एक योजना बनाई अपने दो साथियों के साथ एक एक लाख रुपए में तैक किया एक तरीके से प्रोती करूप में और साजिस करके शुप रिजार गाड़ी से हड़ार स्नान करने के जहां एक आप के जरीए अश्लील वीजियो बनाने के मामले में क्राइम ब्रांच की टीम ने तीन लोगों को गिरफतार किया है इन आरोपियों पर लोगों को धमकी दे कर पैसे मांगने का भी आरोप है देखिए इसमें हमें कम्लेंट आई थी कि कुछ लोगों ने ग्राइंडर आपका यूज करके इसमें ग्राइंडर एक गे चाटिंग आप है जिसमें जो भी बंदा आपको डॉम्लोड करके चाटिंग करता है और सामने हाला वेक्ती उसको अपनी बातों में पसाकर अपने प्राइम उत्तर प्रदेश में फिल हाल इता ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार